Hello and welcome back to my YouTube channel HelloShikshabyaadi। तो फ्रेंड्स, आज सीखते हैं एक और अलग तरह की structure. जैसे कब से तुमने अंडे खाना शुरू कर दिया, कब से तुम इस जिम में आ रहे हो, कब से तुमने टेनिस में इतने अच्छे हो गए, कब से तुमने अंग्रेजी बोलना शुरू कर दिया। तो इस तरह की structure कैसे बनती है, चलिए देखते हैं। उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली अब वीडियो आपकी मिस ना हो। तो शुरू करते हैं आज की ये क्लास। हमारी structure होती है since when plus helping verb plus subject और लास्ट में क्वेश्चन मार्क। ठीक है, सिंस व्हेन मतलब होता है कि कब से। ठीक है, हेल्पिंग वर्ब आपको लगानी है, आगे सब्जेक्ट है ही और प्लस आपको जो भी अदर है ऑब्जेक्ट वगैरह वो आपको फिक्स करना है। एग्जाम्पल देखिए, जैसे कि कब से तुमने अंडे खाना शुरू कर दिया, तो since when did you start eating eggs. Since when आ गया है, हेल्पिंग वर्ब डिड आई क्योंकि पास्ट का सेंटेंस है, यू स्टार्ट आ गया, स्टार्ट के बाद में आपको भी वर्ब आती है तो आईएनजी लेकर आती है, ध्यान करिएगा, स्टार्ट के बाद में कोई वर्ब आती है तो आईएनजी लेकर आती है। तो ईट आई है तो ईटिंग लगा दिया, एग्स मतलब अंडे हो गया, तो since when did you start eating eggs. ठीक है, और एक और एग्जांपल देखिए, जैसे कि कब से तुम इस जिम में आ रहे हो, तो since when have you been coming to this gym. ठीक है, तो हैव यू बीन का यूज हुआ है क्योंकि यहाँ प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस का वाक्य है, कोई काम करते आ रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पे यूज हुआ है। कब से तुम टेनिस में इतने अच्छे हो गए, तो since when did you become so good at tennis. Past का वाक्य डिड का यूज हुआ, बिकम मतलब होना होता है, सो गुड मतलब इतने अच्छे, एट मतलब टेनिस में। ठीक है, कब से तुम अंग्रेजी बोलना शुरू कर दिया, since when did you start speaking English. Start के बाद में आईएनजी फॉर्म लग गई है। ठीक है, और thank you so much guys.